Hey guys, welcome back to my channel. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज आपके साथ मैं थ्री कुर्तीज़ की डिज़ाइन का वीडियो शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सिंपल इजी से बनने वाले डिज़ाइंस हैं, जिन्हें आप अपनी कुर्तीज़ पर इस टाइप की डिज़ाइंस बनवा कर बहुत ही खूबसूरत बना सकती है, उनके लुक को इन्हेंस कर सकती हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें ना, बिना स्किप किए हुए, और जिससे आपको आइडियाज़ रहेगा कि आप अपनी प्लान कुर्ती को किस तरह से डिज़ाइन लगवा सकती हैं। एकदम ही सिंपल से डिज़ाइन है जिन्हें आप किसी भी फंक्शन पर इन्हें वियर कर सकती हैं। तो सबसे फर्स्ट ये तीन कुर्तीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फर्स्ट ये वाली कुर्ती है, इसका जो कलर है वो कैमरे में जो अलग दिख रहा है, डिफरेंट कलर है, और ये ओरिजिनल में इसका कलर बहुत ही डिफरेंट है। सबसे पहले हम इस कुर्ती की बात करते हैं। इसका जो फैब्रिक है वो रियॉन फैब्रिक है। कुर्ती का नेक राउंड शेप नेक है, यहाँ पर इस तरह से ये बोट नेक है और इसके ऊपर इस तरह से सिल्वर पतली लेस है, जिसे चरखी लेस भी कहते हैं या गोटा की लेस भी बोलते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से सिल्वर लेस को नेक पर लगाया है। यहाँ पर कोई भी बटन, शोपीस बटन भी लगा सकते हैं। इस टाइप की जो सिल्वर लेस है और डिफरेंट कलर्स में भी मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगी। सेम इसी लेस को यहाँ पर दो लेस पतली ऊपर लगाई है और नीचे की तरफ इसकी एज पर यहाँ पर ट्रायंगल लेस लगाई है सिल्वर कलर की। स्लीव्स की मोरी पर इस तरह से लेस लगा दीजिए, बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही खूबसूरत लगती है। कुर्ती को वो ज़्यादा अच्छे से लुक देने के लिए यहाँ पर मैंने इस तरह से साइड के चाक पर भी लेस को लगाया है। यहाँ पर जो पतली जो गोटा लेस है वो सिल्वर लेस एक लगाई है और यहाँ पे चाक की एज पर भी इस तरह से ये ट्रायंगल वाली लेस को लगाई है। सेम इसी तरह से लेस को यहाँ पर नीचे चाक और गेट दोनों तरफ लगाया है। ये जो लेस लगाई है सिर्फ फ्रंट पर ही लगाई है कुर्ती के, इसके बैक पर इस लेस को नहीं लगाया। अगर आप चाहे तो फ्रंट और बैक दोनों तरफ इस लेस को लगा सकती है। इस कुर्ती का मैं पूरा फुल ओवरलुक दिखा रही हूँ कि इसके ऊपर इस तरह से लेस लगाने के बाद ये फुल कुर्ती किस तरह से लग रही है। अगर आपके पास भी इस तरह से कोई सिंपल सा प्लेन कॉटन का फैब्रिक या रियोन का इस तरह से कोई फैब्रिक रखा हुआ है तो इसके ऊपर आप इस तरह से सिल्वर लेस या इस तरह से जो चरखी लेस आती है, गोटा की पतली लेस, इसे लगा सकती है। और ये लेस आपको मार्केट में इजीली डिफरेंट कलर्स में मिल जाएगी। थर्ड ये कुर्ती है, इसका जो फैब्रिक है वो रियोन फैब्रिक है और इसका जो कलर है वो मिंट इलायची ग्रीन कलर है इसका। इसका जो neck design है वो बहुत ही सिंपल एंड इजी है। इसकी कुर्ती पर मैंने यहाँ पर हाफ स्टैंड स्टिच की है और इसके नेक पर इस तरह से लेस लगाई है। इसके अंदर जो लेस लगाई है वो मेरे पास पहले से रखा हुआ था, ये पुराना लेस है जो मैंने इसके साथ में स्टिच किया है। इस लेस को आप देख सकते हैं, इस तरह से बॉर्डर बनाया है दोनों तरफ। फर्स्ट कुर्ती में जो गोटा की पतली लेस थी वह सिल्वर कलर की थी, ये गोल्डन कलर की लेस है। इस पर लेस के दोनों तरफ इस तरह से पतली वाली गोटा लेस लगाई है, फिर इसके ऊपर इस तरह से दो पतली गोटा लेस लगाई है।
नेक पर इस तरह से लेस को लगाया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकती है। बीच में इस तरह से लेस लगाई है, दोनों साइड पर गोटा की पतली वाली लेस लगाई है। सेम इसी तरह से लेस को नीचे घेर पर भी लगाया है। फ्रंट पर साइड पर यहाँ पर मैंने दो लेस की इस तरह से पतली लेस लगाई है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर तीन से चार भी लगा सकती है। ये सिर्फ मैंने फ्रंट पर ही लगाई है, कुर्ती के बैक साइड पर नहीं लगाई है। अगर आप चाहें तो कुर्ती के फ्रंट और बैक दोनों तरफ इस तरह से लेस को लगा सकती है। कुर्ती का आप पूरा फुल ओवरलुक देख सकती है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अगर आपके पास भी कोई इस तरह से कोई डिफरेंट लेस रखी हुई कलर कॉम्बिनेशन में, तो आप अपनी कुर्ती पर इस तरह से लगाकर उसे बनवा सकती है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी टाइप्स की और वीडियो देखने के लिए जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो का जल्दी से नोटिफिकेशन मिल जाए। थर्ड ये लास्ट कुर्ती है वाइट कलर में और इसका जो फैब्रिक है वो अगेन रियॉन फैब्रिक है और रियॉन फैब्रिक का जो मटेरियल होता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है और बहुत ही कंफर्टेबल होता है। इसकी नेक पर इस तरह से सिल्वर पतली गोटा लेस लगी हुई है। अगर आप चाहें तो डिफरेंट कलर की लेस भी लगा सकती है। स्क्रीन पर आप देख सकती है कि लेस को किस तरह से लगाया है और इसका जो नेक है वो बोट नेक है। बोट नेक पर इस तरह से जो लेस होती है वो आसानी से लग जाती है। बोट नेक पर और जो मीनार शेप का जो गला होता है उस पर ये लेस बहुत ही आसानी से लग जाती है। इस टाइप की अगर आप लेस नेक पर लगवाती है तो इसी टाइप का गला बनवाइए जिससे लेस को लगाने में आसानी रहे। और स्लीव्स पर इस तरह से आप देख सकती हैं कि नीचे की किनार की तरफ ट्रायंगल लेस लगी हुई है और उसके ऊपर की तरफ दो गोटा की पतली लेस लगी हुई है। कुर्ती के चाक पर भी इस तरह से सिल्वर कलर की ट्रायंगल लेस को लगाया है। मैंने यहाँ पर जो ट्रायंगल लेस लगाई है वो कुर्ती की फ्रंट साइड पर ही लगाई है, इसकी बैक साइड पर ये लेस नहीं लगाई है। अगर आप चाहें तो कुर्ती के फ्रंट और बैक दोनों तरफ से इस तरह से ये ट्रायंगल वाली लेस लगा सकती है। इसके घेर पर भी इस तरह से लेस को लगाया है। इसके एज पर ट्रायंगल वाली लेस लगाई है। इसके बाद में दो पतली गोटा की लेस लगाई है। इस लेस को अगर आप चाहें तो दो से चार भी लगा सकती है और ट्रायंगल वाली जो लेस है आपको मार्केट में आसानी से फाइव रुपये मीटर के अंदर मिल जाएगी और ये डिफरेंट कलर्स में भी आती है, जो आप अपने सूट के अकॉर्डिंग इस तरह से लेस को बाय कर सकती है। इसका आप फुल ओवरलुक देख सकती हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है। इस टाइप की कुर्तीज़ पर इस तरह से अगर लेस लगवा कर उसके साथ में कोई भी ट्राउज़र पैंट या इसके साथ में कोई भी कलर का कलर कॉम्बिनेशन का दुपट्टा और ट्राउज़र पैंट वियर किया जाए तो बहुत ही खूबसूरत लगता है।
यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।